Hi developers, so data structure with JavaScript के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं problem solving and logic building skills के बारे में। यहाँ पे जो पॉइंट्स है ना, इनको देख के ये मत सोच लेना कि बस हमने पॉइंट तो पढ़ लिए, हमें वीडियो का सब कुछ पता चल गया। यहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लास्ट में हम लोग एक टास्क लेंगे, उसको मैं आपको ना दो Solution दिखाऊंगा। जो पहला Solution रहेगा वो कोई खास ऑप्टिमाइज्ड Solution नहीं रहेगा, बट रिजल्ट उससे भी मिलेगा। जो सेकंड वाला Solution रहेगा वो आपका ऑप्टिमाइज्ड बेटर Solution रहेगा और रिजल्ट उससे भी आपको सेम ही मिलेगा। बट आपको यहाँ पे ये समझ में आ जाएगा कि जब भी हम लोग कोड लिखते हैं तो हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, किस तरीके से हम लोग लॉजिक को और बेटर कर सकते हैं। और ये वाला जो पार्ट है इसलिए भी इंपॉर्टेंट है because जो Data Structure वाली सीरीज चल रही है इसके अंदर बहुत से व्यूअर्स ऐसा बोल रहे हैं कि जब वो Data Structure के साथ में लूप्स वगैरह यूज़ करते हैं, वैल्यूज़ को एक दूसरे वेरिएबल में असाइन करते हैं, वैल्यूज़ को स्वैप करते हैं, तो उनको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में नहीं आ रही। सो, उसका एक रीज़न ये है कि आपका ना थोड़ा जो लॉजिकल पार्ट है वो और बेटर करना चाहिए आपको। अगर आपका लॉजिकल पार्ट थोड़ा और बेटर कर पाओगे, problem-solving skills थोड़ी और बेटर कर पाओगे, तो आप आपको आराम से समझ में आएंगी। और ये कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। स्टार्टिंग के अंदर जब भी कोई प्रोग्रामर, कोई डेवलपर कोड करना स्टार्ट करता है, पहले ही दिन से वो परफेक्ट नहीं होता, उसको थोड़ा टाइम लगता है। ये आप लोगों को भी उतना ही टाइम लगेगा। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा, आपके logic building skills and problem solving skills भी बढ़ती जाएंगी। बट मैं यहाँ पे आपको कुछ टिप्स वगैरह दूंगा, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी किस तरीके से हमें चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और आप थोड़ी सी और जल्दी और बेटर तरीके से problem solving and logic building कर पाओगे। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पॉइंट्स के साथ ही स्टार्ट करते हैं। जब भी आपको आपको कोई भी एक टास्क मिलता है ना, तो तो उसको देखते ही ये मत सोचो कि अच्छा मैं फटाफट से कोड लिखना स्टार्ट करता हूँ, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। आपको सबसे पहले इसको कंप्लीटली समझना चाहिए कि यार प्रॉब्लम क्या है। मैं आपको एक Example भी दे रहा हूँ, इस वाले Example को हम लोग यहाँ पे बना के भी देखेंगे और इसके अंदर हम लोग बहुत सारी पैटर्न भी देखेंगे कि क्या क्या पैटर्न हो सकते हैं और क्या क्या हम लोग यहाँ पे गलतियाँ कर सकते हैं, राइट। सो देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, find even values from array. एक एरे में से इवन वैल्यूज को निकालो, ओड एंड इवन वैल्यू की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। उसके बाद में make double of every element, ठीक है, हर एक एलिमेंट का डबल कर दो जितनी भी उसकी वैल्यू है। एंड लास्ट में क्या बोल रहा है, फाइंड एरे लेंथ मैनुअली। देखो Data Structure के अंदर अगर एरे की लेंथ फाइंड करनी होती है आपको, सॉरी JavaScript के अंदर अगर आपको एरे की लेंथ फाइंड करनी हो तो डॉट लेंथ नाम से प्रॉपर्टी होती है, आप उसे आराम से कर सकते हो। बट यहाँ पे हमें बोला गया मैनुअली करके दिखाओ, तो हम लोग मैनुअली यूज करेंगे, डेटा डॉट लेंथ वाली प्रॉपर्टी का यूज नहीं करेंगे। ऑल राइट, सो सबसे पहले आपको ना ऐसा नहीं करना कि पहली लाइन पढ़ ली, जैसे कि find even values from array and उसका काम, उसके ऊपर काम करना शुरू कर दो, ऐसा नहीं करना है। इससे बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती हैं, आपको करके भी दिखाऊंगा मैं। तो सबसे पहले आपको Complete Problem समझनी है कि क्या प्रॉब्लम है। आपको तीन चीजें समझ में आ गई, यहाँ पे तीन पार्ट में इसको डिवाइड कर सकते हो कि सबसे पहले हमें इवन वैल्यूज को फाइंड करना है, उसके बाद में हर एक जो एलिमेंट बचेगा उसको डबल करना है और बाद में उसकी जो लेंथ है एरे की उसको कैलकुलेट करना है। ऑल राइट, हमने तीन चीजें हमने देख ली, उनको पार्ट के अंदर हमने ब्रेक भी कर लिया।
और देखो जो Solution होता है ना उसको General Way के अंदर सॉल्व करो पहले, ऐसे डायरेक्टली कोडिंग के थ्रू मत सोचने लग जाओ कि अच्छा यार ये एक एरे है उसमें से मैं कैसे करूंगा। पहले आप उसको General Way में सोचो कि अगर वो आपके सामने कॉपी पेन के ऊपर होता तो आप क्या करते, किस तरीके से रिजोल्व करते बिना प्रोग्रामिंग के, ठीक है। सो वही हम लोग यहाँ पे Solution करने निकालने की कोशिश करते हैं। मैं एक एरे लेता हूँ यहाँ पे सिंपली। सो इसके अंदर मैं कुछ वैल्यूज लेता हूँ, जैसे कि मैंने लिया यहाँ पे टेन, सेवन ले लिया, nineteen, twenty two and eight hundred and eighty nine, ठीक है। हमने ये ले लिया, one two three four five six seven values है इसके अंदर, नॉर्मल है। अब देखो जो पहले वाली एक इसको देखते हैं किस तरीके से हम लोग रिजोल्व कर सकते हैं General Way के अंदर नोट नोट पैड के ऊपर बिना प्रोग्रामिंग के। तो इसने बोला इवन वैल्यूज को फाइंड करो। अब देखो मैथ्स के हिसाब से सोचो, अगर मुझे इवन वैल्यूज फाइंड करने हो तो हम लोग किस तरीके से चेक करते हैं कि कोई भी नंबर है अगर वो दो से प्रॉपरली, टू से अगर वो प्रॉपरली डिवाइड हो रहा है that means वो इवन है, अदरवाइज वो ओड है। तो पहला हमारा क्या हुआ, पहला हमारा इवन हो गया, सेकंड हमारा ओड हो गया। तो मुझे इवन इवन वैल्यूज निकालनी है तो मैं इसको मिस कर दूंगा। एक हमारा ये इवन आ गया, इवन आ गया एंड इवन आ गया, तो इसके अंदर हमारी चार इवन वैल्यूज हैं। तो ये हमने एक नोटबुक के ऊपर हम लोग इस तरीके से फाइंड कर सकते हैं अगर हमें कोई नोटबुक के ऊपर लिख के दे कि इसके अंदर चार इवन वैल्यूज हैं, ठीक है। अब हमें चार इवन वैल्यूज मिल गई। सेकंड इसका क्या Solution है, उसने बोला जो बची हुई वैल्यूज है ना उनको डबल कर दो, ठीक है। तो अब हम इसको डबल कैसे कर सकते हैं, जो टेन है उसका डबल कर दिया, ट्वेंटी, ट्वेंटी टू का डबल कितना कर दिया फोर्टी फोर, एट का डबल कितना कर दिया सिक्सटीन, एंड हंड्रेड का डबल कितना कर दिया टू हंड्रेड। ये भी हो गया। अब इनको हमें काउंट, अब हमने क्या करा इसको डबल करने के लिए, ठीक है, जितनी वैल्यू थी उसको दो से डिवाइड कर दिया, इंटू टू कर दिया, into two into two and into two, इस तरीके से वो डबल बन गई। परफेक्ट। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें ये चेक करना है प्रोग्रामिंग के अंदर भी हमें ये समझ में आएगी अच्छा वो अगर दो से डिवाइड हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। डबल करने के लिए हमें उसको दो से मल्टीप्लाई करना है और लास्ट में हमें उसको काउंट करना है वन टू थ्री फोर, उनकी हमारी टोटल चार वैल्यूज हैं, ठीक है, फोर वैल्यूज या फिर एलिमेंट बोल सकते हो, फोर एलिमेंट, एलिमेंट प्रॉपर रहेगा, इसको मैं हटा देता हूँ। ऑलराइट, सो हमने एक General Way के अंदर Solution ढूंढ लिया। अब इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे प्रोग्रामिंग के अंदर कि यार देखो मुझे अगर ओड एंड इवन निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, अगर एक एक एलिमेंट लूंगा ना तो वो गलत है। मान लो कि मैंने पहला एलिमेंट लिया एरे का और उसको मैंने दो से डिवाइड कर दिया, फिर मैंने चौथा लिया, फिर मैंने पांचवा लिया, फिर मैंने नेक्स्ट लिया, और क्योंकि एरे तो कभी भी चेंज हो सकता है, वो एक परफेक्ट Solution नहीं रहेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम लोग इवन वैल्यूज को फाइंड कैसे करेंगे ये देखना पड़ेगा, ठीक है। इवन वैल्यूज को फाइंड करने का हमें फॉर्मूला मिल गया। उसके बाद में हम लोग देखेंगे सबको एक साथ कैसे कर सकते हैं, लूप लगा के, ठीक है। तो अब हमें इवन वाला जो फॉर्मूला है वो एक लूप के अंदर अप्लाई करना पड़ेगा। ऑल राइट, अब नेक्स्ट चीज क्या है, जब हमारे पास वैल्यूज आ चुकी हैं उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, लूप लेके हर एक वैल्यूज को जो हमारी इवन रहेगी उसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने लास्ट में शायद डिवाइड बोल दिया था, बट मल्टीप्लाई करना है, सॉरी गाइस। सो यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना है और जैसे मल्टीप्लाई करोगे हर एक वैल्यू डबल हो जाएगी। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, उनको एक लूप के अंदर लेके काउंट कर लेंगे कि कितने हमारे पास एलिमेंट है, ठीक है। इससे हमारे तीनों Solution निकल जाएंगे। अब हमने इसको सोच लिया हमारे दिमाग के अंदर कि किस तरीके से करना है कि लूप से सारा काम होगा। लूप के अंदर सबसे पहले हमें इवन फाइंड करना है, उसके बाद में ही हमें लूप के अंदर ही हमें जो उसको डबल करना है उसकी वैल्यूज को, एंड बाद में लूप से हमें उसका काउंट निकालना है। ऑल राइट, हमें चीज़ें समझ में आ गई। अब उसके बाद में हमें क्या करना है, जैसे ही आपको Coding Solution मिल गया, अब उसको ना दोबारा से सोचो एक बार के लिए। ये मैं क्यों पॉइंट बोल रहा हूँ, इस वाले पॉइंट के ऊपर ना मैं एक आपको एक्चुअली यही पॉइंट है रीथिंक वाला, जहां पे आपको ऑप्टिमाइज Solution मिल सकता है। इससे आप ये देख सकते हो कि अच्छा क्या इससे मैं कोई और बेटर Solution बना सकता हूं, कोई और इससे बेटर अप्रोच हो सकती है, ठीक है। ये हम लोग देखने वाले हैं। फिर उसके बाद में कोड लिखना स्टार्ट करो और Example के अंदर मैं आपको अभी ये कोड करके बताऊंगा और कुछ और भी टिप्स दूंगा छोटी छोटी, जिससे कि आपको ना बहुत हेल्प मिलेगी आपके logical skills and problem solving skills को इंप्रूव करने के लिए। ऑल राइट, अब हम लोग क्या करते हैं, इसको <clears throat> प्रोग्राम में बना के देखते हैं। हमने वैसे समझ लिया, तो मैं यहाँ पे एक स्क्रिप्ट टैग के अंदर एक एरे ले लेता हूँ नॉर्मल सा, लेट डेटा। डेटा के अंदर मैं कुछ वैल्यूज पुट करूंगा, जैसे कि मैंने पुट कर दिया ten, nineteen, six, eighteen, forty five, sixty eight, nineteen, thirty five and let's say hundred भी ले लिया हमने, ठीक है। हमने कुछ वैल्यूज ले ली। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर से हमें, जैसा मैंने आपको बताया कि पहले मैं आपको अलग Solution बताऊंगा, उसके बाद अलग Solution बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग क्या सोचोगे, इसके अंदर हमें लूप लगाना है, ऑब्वियसली परफेक्ट, तो हम लोग एक लूप लगाएंगे। बट लूप लगाने के बाद इवन वैल्यूज को आप कहां रखोगे, आपको एक और एरे चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूं, लेट इवन ए आर आर लिख लो या फिर एरे लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, जैसा भी आपको ठीक लगे, ठीक है। वो हमने ले लिया और बाय डिफॉल्ट इसके अंदर इसको मैंने बना दिया एरे, ठीक है। अब उसको क्या करना है आपको, आ, मैं एक फॉर लूप लगाता हूँ, मैं एक फॉर लूप लगाया, ठीक है। एंड इसमें मैं लिखूंगा यहाँ पे आई, हमारा जो आई होगा let i equal to zero, zero से स्टार्ट होगा, i should be less than data dot length and उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, आई प्लस प्लस, आई बढ़ता रहेगा हमारा, ठीक है। अब मैं इसमें कंसोल करके देखता हूँ, कंसोल डॉट वन, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ डेटा को मैं आई के साथ, एक एक एलिमेंट आ जाएगा हमारा।
यहाँ पे आप देखिए, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, एक एक एलिमेंट आ गया, ठीक है। अब इससे मुझे ये पता चलेगा कि लूप हमारा परफेक्ट लग गया, बट अब जो ये लूप के अंदर कंसोल लगा है ना, हमें यहाँ पे ये चेक करना है कि वैल्यू हमारी ओड है या फिर इवन है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको आप, आप ये सोच सकते हो कि आप किस तरीके से एक वैल्यू को ओड या इवन चेक कर सकते हो। जैसा कि हमने देखा था, अगर वो वैल्यू दो से डिवाइड हो जाए और उसका आंसर जीरो आ जाए, जैसे कि टेन है, टेन को मैं अगर दो से डिवाइड करूंगा तो उसका जो रिमाइंडर कितना बचेगा, ऑब्वियसली जीरो बचेगा। तो जितना वो जो उसका एक प्रॉपरली जीरो से डिवाइड हो जाएगा, दो से डिवाइड होकर उसका आंसर जीरो आ जाएगा, दैट मीन्स वो एक हमारा ओड इवन नंबर है, राइट। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, उसके लिए परसेंटेज लगा देता हूँ दो, ठीक है। अब मैं परसेंटेज दो लगाता हूँ, अब मैं इसको यहाँ पे चेक करता हूँ। तो यहाँ पे देखो कुछ यहाँ पे जीरो आए हैं, कुछ यहाँ पे वन आए हैं। जो हम ये परसेंटेज से क्या पता चलेगा, उसका रिमाइंडर जितना बच गया, ठीक है, रिमाइंडर पता चलता है इससे। जैसे कि मैं यहाँ पे टेन को परसेंटेज दो से डिवाइड करता हूँ, अगर आपको ना पता तो इसने जीरो बता दिया इस तरीके से। देखो अब मैं ग्यारह करूंगा तो कितना बताएगा, एक बताएगा, ठीक है। तो जीरो वाला हमारा परफेक्ट रहेगा, ठीक है। तो जितने जीरो वाले थे ये हमारे इवन नंबर हो गए। अब हम लोग यहाँ पे क्या चेक कर लेंगे, इफ, इफ अगर डेटा का जो आई है उसका मैं मॉडुलस कर दूं दो से, ठीक है। यही आपका एक, एक लॉजिक बन रहा है कि आपको किस तरीके से उसकी इवन वैल्यूज को फाइंड करना है। ये दूसरा पॉइंट आपका ये बना कि उसको किस तरीके से हमें एक एरे के अंदर लेके जाना है, ठीक है। ओके, सो आपको लग रहा होगा यार एक मैं प्रॉब्लम को रिजोल्व करने लग गया, ये भी ठीक है, बट आपको स्टेप्स भी पता चल रहे हैं साथ साथ कि मैंने क्या क्या चीजें बताई थी, किस तरीके से करोगे। और ये हमारा जो मैं इसका आंसर दे रहा हूँ ये ऑप्टिमाइज Solution नहीं है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। सो इक्वल इक्वल टू जीरो, अगर वो जीरो आ रहा है और उसके बाद मैं कंसोल करूंगा तो जो इसके अंदर वैल्यूज रहेंगी सारी की सारी वो हमारी इवन वैल्यूज रहेंगी। चेक कर लेते हैं, देखो जितनी भी हमारे पास वैल्यूज सारी की सारी इवन आई। तो अब मैं यहाँ पे एरे के अंदर वैल्यूज को डाल सकता हूँ, जो है हमारा इवन एरे डॉट पुश, इसके अंदर डाल देता हूँ डेटा आई, ठीक है। सो अब हमारे पास क्या होगा, अगर मैं यहाँ पे आके कंसोल करता हूँ, कंसोल डॉट वन, और मैं यहाँ पे कर देता हूँ इवन एरे, ठीक है। सो अब देखो क्या हुआ हमारे पास, कंफर्म लिख दिया गया मैंने, कंसोल आएगा सॉरी, और आप देख सकते हो कि ये हमारे इवन जो वैल्यूज हैं वो हमारे पास आ गई हैं, ओड वैल्यूज में से हट गई, परफेक्ट। अब हम क्या कर सकते हैं, इस वन को हटा सकते हैं। अब मैं क्या करूंगा ना, मुझे इसकी वैल्यूज को डबल करना है, ठीक है। सो मैं अब एक और फॉर लूप ले लेता हूँ, फॉर लूप लिया मैंने। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, आई ले सकता हूँ एक और variable, let i equal to zero, i less than array sorry even Array dot length and I plus plus, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इनको डबल कर देंगे। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ई वन एरे की जो आई है ना उसके अंदर मैं डाल दूंगा ई वन एरे की आई इंटू टू, ठीक है। अब हो जाएंगे डबल। अब चेक कर लेते हैं। अब देखो दस का बीस, छः का बारह एंड लास्ट में हंड्रेड का टू हंड्रेड। Perfect, great. सो हमारी सेकंड प्रॉब्लम भी रिजोल्व हो गई। अब हम लोग आते हैं थर्ड वाली प्रॉब्लम के ऊपर। मैं यहाँ पे लेता हूँ लेट, थर्ड वाली प्रॉब्लम थी कि हमारे, हमें जो टोटल एलिमेंट है वो काउंट करना है मैनुअली। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, काउंट इक्वल टू जीरो रख लेता हूँ और फिर से मैं एक लूप लगा लेता हूँ, for let I equal to zero, I less than data dot, not data, even array dot length, I plus plus, और उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, काउंटर को मैं प्लस प्लस कर दूंगा, ठीक है। काउंटर मैंने प्लस प्लस कर दिया एंड अब मैं यहाँ पे ये भी चेक कर लेता हूँ कितनी हमारी वैल्यूज हैं ई वन इसके अंदर। सो, यहाँ पे इसने कितनी बताई, छः वैल्यूज है। चेक कर लें एक बार के लिए, एक दो तीन चार पाँच एंड छः, छः वैल्यूज ही हैं हमारे पास। ये भी परफेक्ट आ गया। अगर एक और कंसोल लगा के देखना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, इवन एरे। तो इसके अंदर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे छह वैल्यूज मिल जाएंगी, परफेक्ट। सो ये हमारा एक सॉल्यूशन हो गया। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या हम, देखो जब हमने पहली बार में ये देखा था कि प्रॉब्लम को हमने ब्रेक करा छोटे छोटे पार्ट में, उसके हिसाब से परफेक्ट सॉल्यूशन है। हमने एक एक प्रॉब्लम को रिजोल्व करा और यही बोलते हैं कि बड़ी प्रॉब्लम को छोटे छोटे प्रॉब्लम के अंदर रिजोल्व कर लो। बट यहाँ पे कैच है, यहाँ पे हमने ना दो लूप एक्स्ट्रा लगा दिए। मैं आपको दिखाता हूं कैसे। जो मैंने ये वाला लूप लगाया है, अगर मैं काउंटर, इसका जो ये काउंटर था यहीं लगा देता और इसको मैं यहाँ पे बंद कर देता और इस काउंटर को ना मैं जो, जो जीरो है इसको मैं ले जाता हूँ ऊपर, यहाँ पे ले जाता हूँ, तो क्या अब क्या कुछ पे कुछ फर्क पड़ने वाला था? यहाँ पे आते हैं वापस, नहीं अभी भी छह ही दिया उसने तो, because यहाँ भी तो लूप चल ही रहा है। अब अगर इस काउंटर को मैं यहां से उठा के यहां रख दूं तो क्या दिक्कत है? यहां भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अभी भी तो छह ही आएगा, छह आ गया, परफेक्ट। तो एक लूप हमारा काम हो गया। अब जो ये मल्टीप्लीकेशन वाला था टू से, अगर मैं इसको पुश करने से पहले यहीं पे टू से मल्टीप्लाई कर दूं और ये अरे हटा दूं तो भी तो सेम ही काम हो रहा है हमारा। ये देखो इस तरीके से, अभी तो डबल हुआ ही है। तो ये एक इसका बेटर सॉल्यूशन है, लास्ट वाले सॉल्यूशन से ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। एक चीज और भी ध्यान रखनी है आपको, कि जो आपने डबल करी है ना वैल्यू, वो इफ कंडीशन के अंदर कई बार क्या होता है कि डबल वैल्यू आप पहले कर दो, आप यहाँ पे आओ उसकी वैल्यू को डबल पहले कर दो। अब देखो डबल करने से क्या प्रॉब्लम होगी, जैसे आपने डबल करा इसके अंदर देखो नौ वैल्यूज आ गई इसके अंदर, ठीक है, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ कैसे आ गई, क्योंकि आपने पहले डबल कर दिया तो हर एक वैल्यू अपने आप में इवन ही हो गई, बिकॉज उसका डबल हो गया 19 का डबल कितना हुआ 38, और थर्टी फाइव का डबल कितना हुआ 70, इस तरीके से, ठीक है। सो और 45 कितना हुआ 90। तो इस तरीके से आपको पहले पुश नहीं करना है और ना ही उसको मल्टीप्लाई करना है, आपको ये चीज एक प्रॉपरली कंडीशनल तरीके से ही लगानी है, अदरवाइज आपका लॉजिक बिगड़ जाएगा। ये छोटी छोटी चीजें आपको ध्यान रखनी होती हैं। ऑलराइट, तो आपको पता चलेगा कि हम लोग क्या गलती कर रहे थे और किस तरीके से हमें Solution ढूंढना है, और रीथिंक करके हम लोग एक बार के लिए दोबारा सोच के हम लोग किस तरीके से बेटर एनालाइज करके हम लोग दोबारा कोड लिख सकते हैं। दोबारा कोड लिखना नहीं होता, बट एक बार जस्ट सोच लो, अपने आप ही आपको बेटर Solution मिल जाएगा। और क्या चीजें हो सकती हैं जिनसे आप लोग Problem solving को बेटर कर सकते हो, ऐसी छोटी छोटी प्रॉब्लम को पकड़ो डेली और उनको रिजॉल्व करने की कोशिश करो। डेली का अगर आप लोग सात के सात दिन नहीं कर पा रहे हो तो कोशिश करो आप चार या पांच दिन करो, और ऐसा नहीं कि बस एक छोटा सा प्रोग्राम है उसको वीडियो देख के बंद कर दो, खुद उसको इंप्लीमेंट करो, कोड को स्टोर करके रखो। अगर आपको ये वाली प्रॉब्लम है ना कि यार आप डेली डेली कोड भूल जाते हो, तो आपको ऐसा करना है कि महीने क्या डेढ़ महीने के बाद उन प्रॉपर्टीज, उन जो प्रॉब्लम्स यार आपने रिजोल्व करें उनको एक बार फिर से देख लो। दो चार बार देखोगे आपके दिमाग में आ जाएंगी, फिर ना आपके दिमाग में अपने आप लॉजिक बनने लग जाएंगे, अब आपको फिर ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। जैसे कि मैं जब कॉलेज के अंदर था तो शायद मैं क्या करता सबसे पहले, अगर मुझे इवन वैल्यू फाइंड करनी होती तो खुद से मैं शायद दिमाग लगा देना, सबसे पहले गूगल करता how to find even values from array, check करता। वो गलत अप्रोच है, पहले खुद से देखो कि क्या आपके पास कोई Solution है, अगर आपके पास Solution है तो बेटर है, नहीं है तो कोशिश करो लॉजिक बनाने की, और फिर भी नहीं आता तो लास्ट में गूगल करो आप, राइट। सो इस तरीके से हम लोग बेटर अप्रोच कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये आपको बताया कि जो ये पॉइंट्स हैं उनके बाद जो पहला पॉइंट था कि आप डेली कुछ ना कुछ नया प्रोग्रामिंगली बिल्ड करने की कोशिश करो, छोटे छोटे बिल्ड लॉजिक बनाने की कोशिश करो, और धीरे धीरे जब आप छोटे छोटे लॉजिक बना पाओगे ना तो आप आराम से फिर बड़े बड़े लॉजिक भी अपने आप सीख जाओगे, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेकंड चीज ये होती है कि आप प्रॉब्लम रिजॉल्व करने तो बैठ गए, बट आपको प्रोग्रामिंग का बेसिक नहीं पता, आपको ये नहीं पता कि एक लूप कैसे काम करेगा, इफ कंडीशन कैसे काम करेगी, ये परसेंटेज का यहाँ पे मॉडुलस का क्या मतलब है, तो आप लॉजिक बिल्डिंग के अंदर थोड़ी प्रॉब्लम में आ सकते हो। तो पहले आपको, अगर आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं है प्रोग्रामिंग की तो आप वो करो, उसके बाद में आप लॉजिक बिल्डिंग के ऊपर जाओ, ठीक है। लॉजिक बिल्डिंग एक तरीके से आप कह सकते हो कि दीवार के ऊपर दौड़ना हो गया, तो दीवार के ऊपर दौड़ने से पहले नॉर्मल रोड के ऊपर दौड़ना सीख लो, उसके बाद में आप दीवार के ऊपर दौड़ना, ठीक है। सो That's all for this part. अगर आपको कुछ रिव्यू देना है, आपको कुछ लग रहा है कि आप किसी बात से एग्री नहीं करते हो या फिर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। Thank you so much for watching this video and please support me by subscribe my channel, like this video and give some valuable reviews in comment box. Thank you guys, thank you so much.